हम लोग अपने रसोई में बना लेते हैं gajar ka Dry halwa। उसके लिए मैंने यहाँ पे 1 Kg गाजर को अच्छे से धोकर छीलकर कद्दूकस करके ले लिया है। बारीक वाले घिया कस से कद्दूकस किया है और अब हमने इसे पकाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में 3 से 4 चम्मच के करीब हमने घी ले लेना है। घी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने मनपसंद के अनुसार। और साथ में इसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट आपको जो भी डालना हो, जितने क्वान्टिटी में डालना हो उसके अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ मैंने सिंपल सा काजू, बादाम और किशमिश लिया है। और जब ये ड्राई फ्रूट हल्का सा भून जाए तब हम इसी में डाल देंगे गाजर जो हमने घिस के रखा हुआ है। और फिर हम इसे 3 से 4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेना है ताकि गाजर का जो हल्का सा कच्चापन होता है ना इसका, वो निकल जाए। ये थोड़ा सा ड्राई ड्राई लग। इस हलवे को ना हम बहुत कम दूध डालते हुए ही बनाएंगे। ऐसे तो आपने अगर 1 Kg गाजर लिया है उसमें 1 Kg अगर आप दूध डालेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा होता है, पर हम इस तरीके से इसे बनाएंगे और इसमें हाफ लीटर ही, मतलब आधा Kg ही हम दूध डालेंगे। जैसा कि यहाँ पे गाजर भून चुका है और ये आधा Kg दूध को मैंने साइड में बॉयल करके रख लिया था। ये कच्चा नहीं है, ये बॉयल दूध है जिसपे कि एक लेयर मलाई की भी लग गई। तो वही दूध हमने यहाँ पे डाल देना है और फिर हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर बहुत ही आराम आराम से कम से कम 20 मिनट तक पकाएंगे। ये जितने मीडियम फ्लेम पे आप पकाएंगे, जितना आराम आराम से पकाएंगे ना, ये उतना ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाएगा और ज़्यादा दूध की आवश्यकता भी नहीं लगेगी और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा सा, बिल्कुल ये हलवा ना बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा हो जाता है लास्ट में। जैसा कि देख सकते हैं अब ये अच्छे से सूख चुका है, सारा दूध सूख चुका है, ये अच्छे से भून चुका है। हमने अभी तक इसमें चीनी नहीं डाला है, हम लास्ट में चीनी डालेंगे। जब दूध अच्छे से सूख जाए तब हमने इसमें चीनी डाल देना है। तो चीनी आप अपने आवश्यकता के अनुसार डालें, जैसा मीठा रखना हो उसके अनुसार। और साथ में थोड़ा Elaychi Powder भी डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे पकाना है। अगर आप फ्लेम को हाई कर देंगे तो एक बार चीनी जल जाएगा, तो हमें मीडियम फ्लेम पे ही चीनी को अच्छे से घुलने तक पकाएंगे। इस हलवे का कलर भी बहुत ही प्यारा सा आता है। कैमरे में इतना अच्छा कलर नहीं आया है हलवे का, पर आप जब सामने से बनाएंगे तब आपको पता लगेगा कि इसका कलर कितना ही प्यारा सा आता है। चीनी डालते हुए मीडियम फ्लेम पे ही हम कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से इसे पकने देंगे। यहाँ पे आपको हलवा जैसा ड्राई रखना हो आप उतना वैसा सुखा ले। अगर आपको थोड़ा नरम ही रखना हो, ज़्यादा नहीं ड्राई करना हो तो आप चीनी घुल जाए तो बंद कर दें, और अगर आपको ड्राई करना हो तो आप अच्छे से इसे सुखा लें।
और लास्ट में हम एक चम्मच के करीब फिर से घी डाल देंगे और बस इसे हम कर लेंगे घी को अच्छे से मिक्स और फ्लेम को हम ऑफ कर लेंगे। बस हमारा gajar ka halwa सर्व करने के लिए रेडी है। तो अगर रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो, थोड़ा सा भी यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को अपना प्यार ज़रूर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ पेज को फॉलो करना नहीं भूलें।
एंड मुझे सपोर्ट।
सपोर्ट करने के लिए thank you so much, keep watching.